समस्त मात्र शक्तियों भाई बंधों सादर जैस्री क्रश्ण वामन एकादसी परिवर्तिनी एकादसी का वरत स्रद्धा पुर्व करने से और इसकी पावन वरत कता को सुनने से धर्म अर्थ काम मोक्ष चारों पुरुशार्थों की शिद्धी होती है सभी पापों का नाश होता है जो भी मनोकामना होती है वह पुर्ण होती है तो मित्रो आज आपको हम बताएंगे वामन एकादसी परिवर्तिनी एकादसी का वरत कब रखा जाएगा तो मित्रो आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल एश्ट्रो गुरुजी में यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ये दिन नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्ट दबाएं जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे आप नित्य नई नई ग्यान मरधक जानकारियां वा नित्य का राशी फल हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें तो वरत एवं उपवास का महत्व हर देश में होता है हर धर्म वरत के लिए आदेश देता है क्योंकि जो इसका विधान होता है आत्मा और मन की शुद्धी के लिए होता है वरत एवं उपवास करने से ग्यान शक्ती में वरद्धी होती है तथा सद विचारों की शक्ती हमे प्राप्त होती है वरत एवं उपवास में आहार का तियाग एवं सात्विक भोजन का विधान होता है इसलिए वरत आरोग्य एवं दिर्ग जीवन की प्राप्ती का उत्तम साधन होता है तो जो व्यक्ति नियमित वरत उपवास करते हैं उन्हें उत्तम स्वास्त तता दिर्ग जीवन की प्राप्ती के अलावा इस लोक में सुख तता परमात्मा के चरणों में इस्थान मिलता है तो नारत पुराण में वरतों की महिमा को बताते हुए ऐसा बताया है कि गंगा के समान कोई तिर्थ नहीं है और माता के समान कोई गुरू नहीं है भगवान विश्णुजी के जैसा कोई देवता नहीं है तथा वरतों कोई तपस्या नहीं है तो वरतों में एकादसी वरत को सर्वो परी बताया है प्रत्येक माह में दो एकादसी आती है अधिक मास या मलमास पढ़ने पर उस मास की दो एकादसी और होती है इस प्रकार कुल मिला करके 26 एकादशी होती है यह सब एकादशियां अपने नाम के अनुरूप फलों को देने वाली होती है जिनकी कथा तथा विदी सुनने से भली प्रकार ग्यात हो जाता है तो एकादसी की उत्पती तथा महात्म के पढ़ने और सुनने तथा दिन रात भजन किर्टन करने से मनुश्य अनेक सुखों को प्राप्त करके विष्णु लोक को प्राप्त कर लेता है। नित्य और काम्य तो एकादसी वरत बिना किसी कामना की किया जाए तो वह नित्य कहलाता है और किसी प्रकार की कामना जैसे की धन, पुत्र, आधी की प्राप्ति अथवा राग, द्वेश, क्लेस, आधी से छुटकारा पाने के लिए किया जाए तो वह काम्य कहलाता है एकादस मास गुरु शुकृ के अस्त रहते वे दिन च्छाय के समई से वरत आरंब नहीं करना चाहिए तो कम से कम आठ वर्शी की आयुवाला व्यक्ति वरत करने का अधिकारी होता है सदवा इस्तरियों को अपने पती की आग्या को प्राप्त करके ही वरत आरंब करना चाहिए वरत जो है सरद्धा भक्ती पूरवक प्रारंब करना चाहिए किसी के दबाव में आकर वरत नहीं करना चाहिए तो वरत का विधान दसमी से शुरू होकर तीन दिन में अर्थात द्वादसी को संपन होता है द्वादसी के द्विती प्रहर में वरत का पारायन किया जाता है पारण किया जाता है वरत खोला जाता है अरथात इस दिन सुपात्र ब्राम्मन को भुजन करवा करके इस वरत का पारण करना चाहिए अथ्वा किसी देव मंदिर में सिधा आधी सजा करके भिजबाना चाहिए यदि एकादसी वरत करना भूल जाए तो द्वादसी को वरत करके त्रेओदसी के दिन इस वरत का पारण कर सकते हैं तो वरत के प्रथन दिवस अर्था दस्मी के दिन से ही तीन दिन तक द्वादसी तक गंध मांस तामबूल फूल सहबास उडद मसूर चना चामल अन तेल शाक सहद आदी का त्याग करना चाहिए और कांसे के पातर में भोजन नहीं करना चाहिए जूट नहीं बोलना चाहिए जुवा आदी खोटे करमों से दूरी रखना चाहिए तो इसनान आदी नित्य करम से निमरत्तो हो करके एकादेसी वरत का संकल पर लेना चाहिए स्रद्धा भक्ती सहीत स्रीहरी का वरत के नियम विधान अनुसार पूजन अर्चन करना चाहिए जब हवन पाठ भजन किरतन आदी में अपना समस्त दिन तथा रात व्यतित करना चाहिए दिन में सोना नहीं चाहिए वरत करने वाला अशक्त दुर्बल अथ्वा रूग्ण या रोगी हो तो दूद फल ओशदी आदी का सेवन इसमें कर सकता है इस प्रकार वरत करते हुए जब भी इच्छा हो वरत का उद्यापन करके वरत को समाप्त कर सकते हैं वरत का उद्यापन किसी योग्य आचारी के द्वारा करवाना चाहिए 26 ब्रामन दंपतियों को सात्विक भोजन उस दिन करवाना चाहिए तथा अपने संबंदियों परिवार तथा इस्ट मित्रों को भोजन करवा करके फिर गवदान आदी विशेश रुप से करना चाहिए तो विधी पुर्वक योग्य आचारी के द्वरा सास्त्र की विधी के नुसार उद्यापन करवाने से वरत की सिध्धी प्राप्त होती है तो वरत में सागार का विधान इस प्रकार से होता है एकादसी के दिन सागार का विश उत्पन्ना तित्षी को घुड़ लिया जाता है और बादाम, मोक्षदा को, बिलवपतर, सफला को तिल, गुड, पुत्रदा को, गाए का दुग्द, गाए का दूद, शटिट्शिक तिल को, तिल की गजग या पट्टी लेना चाहिए, जया तित्षी को गूंदairy के साथे, और विजिया तिथी को सिंगाडे का आटा, आमलकी को आमला लिया जाता है, पाप मोचिनी को चिरोंजी, कामदा को लोंग और वरुतिनी को खरबूजा लिया जाता है, मोहिनी को गव मुत्र और अपरा को ककडी, निर्जला को कैरी, आम और योगिनी को मिश्री, देवशैनी को दाख मुनक्का और कामिका को गव दुग्ध, पुत्रदा एकादसी को गुड, अजा एकादसी को बादाम, चुहारे, और परिवर्तिनी वामन एकादसी को ककडी, इं पांग कुशा एकादसी को सवाम और रमा एकादसी को केला प्रभोधिनी एकादसी को काचरा पदमिनी और रमा एकादसी को रितू के अनुसार आपको सागार उसमें लेना चाहिए तो जिस एकादसी में जो रितू हो उस रितू में जो फल हो उनका सागार आप ले सकते हैं त इसका पूर्ण फल भी मिलता है तो एकादसी तिथी के दिन सरद्धा पूरवक पूजन अर्चन करना चाहिए तो अब आपको हम बता रहे हैं परिवर्तिनी एकादसी की कथा के बारे में तो इस दिन भगवान लक्षमी नारण जी की सरद्धा पूरवक धूप दीप करना चाहिए तो इस वर्स दोजार चोविस में परिवर्तिनी एकादसी का वरत दिनांक 14 सितंबर 2024 को रखा जाएगा इस दिन पूजा का समय प्रातहकाल 7 बच के 38 मिनिट से आरंब हो करके प्रातहकाल 9 बच के 11 मिनिट का सर्वस्रेष्ट समय रहेगा इसके अलावा आप अ तो इस दिन पूजन अर्चन करने के पश्चात रातना करें और इस प्रकार से यह कथा आपको सुनना चाहिए कथा इस प्रकार से है धर्मराज उदिष्ठिर बोले कि भादो मास के शुकल पक्ष की एकादसी का नाम तथा विधी क्या है सो मुझ से कहिए तो कृष्ण भग इस एकादसी की कथा से नीच पापियों का भी उद्धार हो जाता है यदि कोई धर्म परायन मनुश्य इस एकादसी की दिन मेरी पूजा सरद्धा के साथ करता है तो मैं उसे समस्त संसार की पूजा का फल देता हूँ जो मनुश्य इस एकादसी की दिन स्रीवामन भगवान की पूजा करता है वह तीनों देवता अर्थात ब्रह्मा विष्णु महेश की पूजा का फल प्राप्त कर लेता है इस एकादसी के दिन स्री विष्णु भगवान करवट बदलते हैं इसलिए इसे परिवर्तिनी एकादसी कहते हैं इस पर स्री दिश्ठिर जी कहते हैं कि है भगवन आपके वचनों को सुनकर मुझे महान संदेह हो रहा है कि किस प्रकार से सोते तथा भगवान करवट बदलते हैं तथा उन्हें बली को क्यों बांधाता और वामन रूप धारण करके कौन-कौन सी लिलाएं भगवान ने की थी तो स्री कृष्ण भगवान कहते हैं कि त्रेता युग में बली नाम का एक दानव कुल में उत्पन हुआ एक राजा था वह राजा अत्यंत भक्त था दानी था सत्यवादी था तथा ब्रामनों की सिवा किया करता था इसी भक्ती के प्रभाव से ही वह स्वर्ग के राजा इंद्र के स्थान पर राज्य करने लगा था तो इंद्र तथा अन्य देवता इस बात को सहन ना कर सके और भगवान के पास जाकर के उनसे प्रारतना करने लगे अंत्मे भगवान ने वामन रूप धारन किया और बली के द्वार पर जा पहुँचे वहां बली के कहन पर उन्होंने कहा कि हे राजन तुम मुझे तीन पेर भूमी दे दो तो इससे तुम्हारे लिए तीन लोक दान का फल तुम्हे प्राप्त हो सकेगा राजा बली ने इस छोटी सी याचना को स्वीकार कर लिया और भूमी दान देने को तैयार हो गया तो वामन भगवान ने अपने आकार को बढ़ाया और भू लोक में पेर रखे भूबर लोक में जंगाएं की स्वर लोक में कमर की महर लोक में पेट किया जन लोक में हरदई और तप लोक में कंठ और मरत्यू लोक में मुख रख करके अपने सिर को उचा उठा लिया और फिर और पूछा कि है राजन अब मैं तीसरा पेर कहां पर रखूँ इतना सुनकर राजा बली ने अपना सीर नीचे कर दिया उस पर उनोंने अपना तीसरा पेर लग दिया तो वह भक्त दानव पाताल को चला गया उसे अत्यंत वीनीत भाव में पाकर विश्णु भगवान कहते है कि हे बली मैं सदेव तुम्हारे पास ही रहूंगा तो भादो मास के सुकल पक्षिकी परिवरितिनी नाम एकादसी के दिन उनकी एक प्रतिमा भगवान के एक प्रतिमा राजा बली के पास रहती है और एक छीर सागर में शेश सया पर सयन करती रहती है इसी एकादसी को विश् पापों से मुक्त हो करके स्वर्ग लोग को चला जाता है तो यह कथा स्रद्धा पुर्वक सुनने से इस वरत का पूर्ण फल प्राप्त होता है तो मित्रों आशा करता हूं कि आपको हमारी यह ग्यानवर्धक जानकारी पसंद आई होगी यदि आपको पसंद आई हो तो आप से अधिक शेयर अवश्य करें धन्यवाद जैस्री करश्न मित्रों फिर मिल